Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों, हम यहाँ पर मार्च महीने में आयशर मोटर्स की जितनी सेल्स हुई है और जो पूरा फाइनेंशियल ईयर था, मतलब जो अप्रैल 20 से लेकर अभी मार्च 21 तक, उसमें जितनी सेल्स आयशर मोटर्स की हुई है उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आपको रोज इसी तरीके की अपडेट चाहिए तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको रोज ये सारी अपडेट हमारे चैनल के ऊपर मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर आप मार्च महीने की अगर सेल्स देखोगे तो इसमें 365% का ग्रोथ देखने को मिला है। तो देखिए, इसमें आपको ज़्यादा शॉकिंग नहीं होना चाहिए, क्योंकि पिछले साल आप सभी को पता है कि मार्च में जो कोविड आ गया था, जिसकी वजह से हर बिजनेस में हमको एक अच्छी खासी सेल्स में गिरावट देखने को मिली थी। तो उसकी वजह से जो पिछले साल कोविड में जो एकदम सेल्स कम हो गई थी, तो इसकी वजह से यहाँ पर आपको 365% का ग्रोथ देखने को मिला है। और अगर हम टोटल यूनिट की अगर हम बात करें, मतलब मार्च महीने में जो आयशर मोटर्स ने बेची है, तो वो है 6870 यूनिट। देखिए, इसके अंदर डोमेस्टिक सेल्स भी इंक्लूडेड है। डोमेस्टिक सेल्स मतलब जो कि इंडिया के अंदर बेची हुई है, और एक्सपोर्ट भी इसके अंदर इंक्लूडेड है क्योंकि आउट ऑफ इंडिया बेचे गए हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो सेल्स मैंने आपको बताई है, इसके अंदर रॉयल एनफील्ड की सेल्स इंक्लूडेड नहीं है। इसके अंदर सिर्फ जो ट्रक्स और जो इसके जो गाड़ियां हैं मेन, वही इंक्लूडेड है। अब यहाँ पर ईयरली बेसिस, मतलब जो पूरा फाइनेंशियल ईयर है, अगर मैं उसकी बात करूं, मतलब जो पिछले साल के अप्रैल से लेकर इस बार के जो मार्च तक के अगर हम सेल्स की बात करें, तो इसमें सेल्स 15.6% गिरी है अगर हम पिछले साल के फाइनेंशियल ईयर से कंपेयर करें तो। अब पिछले साल का फाइनेंशियल ईयर यानी 1920 वाला, मतलब 2019 के अप्रैल से लेकर 2020 के मार्च तक, तो इसके अंदर प-, लगभग साढ़े पंद्रह परसेंट की सेल्स में हमको गिरावट देखने को मिली है। और जो टोटल गाड़ियां यहाँ पर इन्होंने बेची है वो है 40,188 यूनिट। आप इसको ट्रक भी बोल सकते हो। अब देखिए, आपको ऐसा लग रहा होगा कि इस बार कंपनी की 15% कम गाड़ियां बिकी है तो ये शेयर्स अभी आयशर मोटर मतलब अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, आपको ऐसा लग रहा होगा। देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि शुरुआत में अप्रैल से लेके जून तक तो कोविड की सिचुएशन इतनी ज़्यादा थी कि जिसकी वजह से एकदम नी के बराबर आपको सेल्स देखने को मिली थी, तो उसी की वजह से आपको यहाँ पर ये गिरावट होती हुई नजर आई है। लेकिन हमने देखा है कि उसके बाद एक अच्छी खासी रिकवरी आई है, जिस तरीके से सेल्स मंथ ऑफ मंथ बढ़ी है, तो देखा जाए तो यहाँ पर इसके शेयर होल्डर्स के लिए कोई भी इश्यू वाली बात नहीं है। देखिए, जो कोविड में जो सिचुएशन हुई थी उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, लेकिन उसके बाद जो हमको रिकवरी देखने को मिली है हमको वो देखना चाहिए, वो एक पॉजिटिव इंडिकेशन यहां पर है।
अब देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे इसका मार्केट कैप अगर आप देखोगे तो 71,921 करोड़ का मार्केट कैप है और इंडस्ट्री का पी है 48 का और आपको मिल रहा है 63 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर। देखिए नो डाउट कि यहाँ पर ये शेयर थोड़ा सा महंगा जरूर है, लेकिन देखिए जो मेन रॉयल एनफील्ड की जो बाइक है जो आयशर मोटर्स बेचता है तो उसकी वजह से थोड़ा सा एक प्रीमियम वैल्यूएशन आपको यह नजर आ रहा है। देखिए एक रॉयल एनफील्ड के अपने आप में एक ब्रांड वैल्यू है और ब्रांड वैल्यू होने के नाते यहाँ पर ये आपको थोड़ा सा प्रीमियम वैल्यूएशन पर मिल रहा है। अब अगर आप बुक वैल्यू देखोगे तो बुक वैल्यू के बेसिस पर भी ये आपको 7.21 टाइम्स पे मिल रहा है। देखिए ये ऐसा नहीं कि ये आपको यहाँ पे सस्ते रेटों पे मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो प्रीमियम वैल्यूएशन वाले शेयर होते हैं वो आपको प्रीमियम वैल्यूएशन पर ही खरीदने पड़ते हैं। लेकिन हाँ दोस्तों, यहाँ पर डिविडेंड एकदम नी के बराबर है, सिर्फ 0.48% का डिविडेंड है। तो देखा जाए तो जो लोग यहाँ पर डिविडेंड के पर्पज से इसमें इन्वेस्ट करे हुए हैं या फिर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, मेरे ख्याल से अभी इसमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए अगर आप सिर्फ डिविडेंड के पर्पज से इन्वेस्ट कर रहे हैं तो। अब देखिए अगर आप देखोगे तो पिछले साल अगर आप देखोगे 2020 में तो देखिए यहाँ पे सेल्स आपको कम होती हुई नजर आई थी और इस बार 15% कंपनी की सेल्स कम हुई है जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। लेकिन देखिए इस बार प्राइसेस बढ़े हैं तो उसके 15% आपको सेल्स कम होती हुई नजर नहीं आएगी, अराउंड 10% ही आपको सेल्स कम होती हुई नजर आएंगी। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जितनी भी गाड़ियां हैं, ट्रक्स हैं, उन सबकी गाड़ियां बढ़ी है, मतलब उन सबके प्राइसेस बढ़े हैं। और अगर मैं रॉयल एनफील्ड की अगर मैं बात करूँ तो उसमें भी लगभग 10 से पंद्रह हज़ार का प्राइस बढ़ा है पर रॉयल एनफील्ड का। तो देखा जाए तो अराउंड रेवेन्यू आपको 10% के लगभग ही गिरता हुआ नजर आएगा और जो सेल्स है टोटल, मतलब जो यूनिट वाइज अगर हम देखेंगे तो वो आपको 15% गिरती हुई नजर आएंगी। अब अगर आप देखोगे तो पिछले साल का जो परफॉर्मेंस था उसमें कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी कम होती हुई नजर आई थी, लेकिन इस बार मेरे ख्याल से जो कंपनी के जो कोविड के बाद जो कंपनी ने जो मार्जिन बढ़ाए हैं तो उसके बाद प्रॉफिटेबिलिटी कम होगी, इसमें नो डाउट कि कम नहीं होगी, लेकिन आपको ज़्यादा प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर कम होती हुई नजर नहीं आएगी। अब देखिए यहाँ पर आयशर मोटर्स का जो शेयर है वो 2631 पे ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है और देखिए इसका हाई देखिए आप 3348 का इसका यहाँ पर हाई है, तो मतलब अपने हाई से अभी आपको लगभग सात सौ रुपये डिस्काउंट पे मिल रहा है, मतलब अराउंड 20 टू 25% के करेक्शन पे। लेकिन देखिए दोस्तों ये जो इसका जो थी 3300 के लगभग का जो इसका हाई है, ये आपको पता होना चाहिए कि जब आयशर मोटर्स का शेयर स्प्लिट हुआ था तो उसके बाद एकदम इसमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिली थी, तो उसी की वजह से यहाँ पर आयशर मोटर्स का जो शेयर था वो इतना था, लेकिन उसके बाद हमको प्रॉफिट बुकिंग नजर आई और उसके बाद लगातार आयशर मोटर्स का जो शेयर है वो ढाई हजार से लेकर तीन हजार के बीच में कंसोलिडेट कर रहा है। देखिए नो मैटर कि ये इसका प्राइस होगा फ्यूचर में, होगा जरूर होगा, लेकिन वो प्राइस एक ओवर वैल्यूएशन पर चला गया था जो कि इसका प्राइस एक दो साल बाद होना चाहिए था। तो जिन लोगों ने भी यहाँ पर आयशर मोटर्स में इन्वेस्ट किया हुआ है, मेरे ख्याल से आप इसमें बने रहिए और जो लोग यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पे डेफिनेटली इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब देखिए मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए आयशर मोटर्स का जो रॉयल एनफील्ड है उसके लिए आयशर मोटर्स ने बोला है कि वो हर क्वार्टर में एक नया रॉयल एनफील्ड का बाइक लेकर आने वाले हैं और उसके अलावा जो उनका ट्रक का धंधा है उसके अंदर भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लाने की उनकी कुछ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पहले से ही हैं और उसके अलावा और लाने की उनकी उम्मीदें हैं और उनका जो ट्रक्स वाला धंधा है उसमें भी हमको अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर सब इंडिकेशन पॉजिटिव नजर आ रहे हैं, तो वो यहाँ पर बिल्कुल इन्वेस्ट कर सकते हैं जिनको कोई डिविडेंड नहीं चाहिए लेकिन कैपिटल एप्रिसिएशन से वो लोग खुश हैं। अब बात आती है कि शॉर्ट टर्म व्यू। देखिए शॉर्ट टर्म व्यू के लिए ये बोलूँगा कि अभी लगातार कंसोलिडेशन पे है, तो भी अगर लगभग यहाँ पे सत्ताईस सौ के प्राइस पर अगर शेयर जाता है और वहाँ पर भी अगर अच्छा वॉल्यूम देखने को मिलता है तो वहाँ पर बाय कीजिए और वहाँ पर टारगेट रखिए अपना तीन हज़ार रुपये पर शेयर का। तो दोस्तों आपको आयशर मोटर्स के पूरे सेल्स डेटा के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और रोज़ इसी तरीके की अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay, thank you, have a nice day.